इस्रो एक ऐसा नाम जिसे सुनके हमें गर्ब महसूस होता है। इस्रो ने हमारे देश के लिए जो योगदान दिया है। उसी वज़े से आज हमारे देश का नाम पूरे विश्व में जाना जाता है। पर आज जहां इस्रो खड़ा है वो सफर इतना आसान नहीं था। आज इस वीडियो में हम जानेंगे इस्रो ने कैसे किया जमीन से आस्मान तक की बुलंदियों को छूने का सब्सक्राइब जब हमारे देश को 15 अगस सन 1947 में आजादी मिली थी। तब हमारे देश की आर्थिक स्रिती इतनी मजबूत नहीं थी। इसके बावजूत भारत बहुत तेजी से विक्सित हुआ और आज भारत दुनिया की छटी सबसे बड़ी अर्थ्वेवस्ता है। भारत ने कई सारे छित्रों में बेविसाल लुपलब्दी हांसिल की। आज विस्व की नजरों में भारत ने अपनी एक अलगी चाप छोड़ी है। और क्या आप जानते हैं इस्रों की स्थापना भी 15 अगस्ट को ही हुई थी। जी हाँ 15 अगस्ट 1979 को यानि आज से लगबग 53 साल पहले साइन्टिस्ट विक्रम साराबाई की योगदान से इस्रों यानि इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाईशन की स्थापना की गई पहले ही अंत्रिक्ष अनुसंदान की सिरुवात कर दी थी। भारत के सदंचर होने के बाद ही ये महसूस कर लिया गया था कि आने वाले समय में अगर हमें कंधे से कंधा मिला कर चलना है तो हमें भी अंत्रिक्ष की तरफ कदम बढ़ाना होगा। साइंटिस्ट विक्रम सराभाई का ये मानना था कि अगर भारत को विश्व में एक महत्वपूर्ण बेस बराना है तो इसे आधुनिक तक्नीक को अपनाना ही होगा और इसका उप्योग समाज कल्यार के लिए करना होगा। अभी कहा जाता है तो यहां से भारत के स्पेस रिस की सुरुवात हुई इसके बाद भारतिया अंत्रिच कारक्रम को बढ़ाने के लिए सन 1962 में इंडियन साइंटिस्ट विक्रम सारा भाई ने डॉक्टर होमी जे भावा के साथ एक कमेटी तयार की जिसका नाम था इनको कमेटी फॉर स्पेस रिसर्च और इसके चेर्मेन विक्रम सारा भाई बने इनको स्पार ने साथन इंडिया के थुम्बा में थुम्बा एक्कोटरियर रॉकेट लॉंचिंग स्टेशन बनाया जहां से 21 नवंबर 1963 में भारत ने पहला यूएस द्वारा बनाया गया नाइकी स्पेस प्रोगराम की और और बढ़ावा मिला फिर 15 अगस 1979 को इंडियन स्पेस प्रोगराम को भारत परमाणु उर्जा विवाग से निकाल कर एक स्वधंत सरकारी विवाग बना दिया गया जिसका नाम रखा गया इस्रो यानि इंडियन स्पेस रिसर्च और्गरनेशन इस इस रोकेट को साइकल और बेलगारी में लाद कर ले जाया गया था 19 अप्रेल 1975 को भारत ने अपना पहला सेटलाइट आरिवर्ट को सक्सेसफुली लॉंच किया लेकिन इस वक्त भारत के पास खुद का सेटलाइट लॉंचिक वहिकल नहीं था इस वज़े से इसको रश्या के कापुस्टीन यार्क के लॉंच वहिकल कॉस्मोस 3M द्वारा लॉंच किया गया था इसके बाद भारत ने खुद के SLV यानि सेटलाइट लॉंच वहिकल को बनाने पर जोड दिया और फिर अगस्त 1989 तक भारत ने खुद का लॉंच वहिकल बना ही लिया और इसको बनाने म सबसे बड़ा योगदान था डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का जिने हम विसाइलमेंड के नाम से भी जानते हैं इस एसलवी जिसका नाम था एसलवी 3 इसको 10 अगस्त 1989 में स्री हरी कोटा के 37 धवन इस्पेस सेंटर द्वारा टेस्ट किया परन्तु इस्रो का ये पहला एसलवी लॉंच फेल हो गया था लेकिन इसके बाद भी इस्रों ने हार नहीं मानी और 18 जुलाई 1980 में भारत ने खुद के पहले सेटलाइट वहिकल से रोहनी वन को सकस्पुली लॉंच किया अब भारत के पास खुद के सेटलाइट बनाने और उसे लॉंच करने की सक्ति थ जिससे भारत ने बहुत सारे देशी और विदेशी सेटलाइटों को लॉंच किया अब इसरों के पास दो प्रकार के लॉंचिंग वहिकल थे पहला PSLV यानि पोलर सेटलाइट लॉंच वहिकल जो है पोलर ओर्बिट में लॉंच करने के लिए और वही दूसरा है GSLV यानि जियो सेटलाइट लॉंच वहिकल जो है जियो स्टेशनरी ओर्बिट में लॉंच करने के लिए 15 अगस 2003 में उस समय के प्रधान मंत्री स्री अटल भ्यारी वाजपई ने अपने इंडिपेंडनेंस डे स्पीज के दोरान भारत के लोनार मिसन की एनॉंसमेंट की थी वो मिसन इसरो के लिए बहुत बड़ा मिसन था इसरो का पहला मिसन जो प्रित्वी के और्बिट के बाहर मून एक्स्प्लोरेशन के लिए किया जाने वाला था और फिर फाइनली 22 अक्टूबर 2008 को 37 धवन स्पेस से इसरो ने चंद्रियान 1 को लॉंच किया इसको मुख्य रूप से chemical characteristic और इसके three dimensional topography का अध्यन करने के लिए भेजा गया था सायद आपको पता हो इसरो चांद पर जाने वाला चौथा देश है और हमने चांद पर जाने के लिए किसी भी देश की मदद नहीं ली थी बलकि हमने खुद की technology develop की इसरो के चंद्रियान 1 ने पहली बार चंद्रमा के बाद इसरो की विश्व में एक पहचान बनी अब बात आती है पांच नॉंबर 2013 की जब इसरो ने मंगल यान मिशन यानि मार्स और्बिटाइट को पहले प्रयास में ही सफलता पूर्वक करके इतिहास रस दिया था इससे पहले कोई भी देश अपने प्रथम प्रयास में मार्स मिशन को पूरा नहीं कर पाया था इस मिशन का मुख्य उद्देश मंगल ग्रह के वातावरन के केमिकल क्रेटरश्टिक का अध्यन करना और मंगल ग्रह के सतर की टोपोग्राफी का अध्यन करना था और इस मिशन की सबसे बड़ी बात ये थी कि इस मिशन को केवल मिलियन यूएस डॉलर में मैंने ये बजट इसलिए बताया है क्योंकि नासा को सेम ऐसे ही मार्स और्बिटाइड मिसन को पूरा करने में करीब 700 मिलियन यूएस डॉलर का खर्च आता है यहां तक कि हॉलिविड मुवी दे मार्साइन को बनाने में भी इससे कई ज़्यादा खर्च हुआ था तो आप खुश सोचो कि हमारा इसरो बाकी स्पेस और्गनाजेशन से अलग कैसे है कम पैसे में इतना बड़ा मुकाम हासिल करना हम भारतियों की खासियत है और इसी वज़े से विश्व के कई देश अपने सेटलाइट लॉंच कराने के लिए इसरो के पास आते हैं इसरो ने हमारे देश की अर्थिवस्ता को उपर उठाने में बहुत हद तक सहयोग किया है 23 जून 2016 को इसरो ने एक साथ 20 सेटलाइट को लॉंच किया था और इसमें एक सेटलाइट गूगल की थी इसके कुछ महीने बाद 8 सेटलाइट 2016 को इसरो ने एक इंडियन वेधर सेटलाइट इंसाट 3DR को सक्सेश फुली लॉंच किया ये सेटलाइट दूसरा सबसे भारी भरकम सेटलाइट था अब बात करते हैं उस एतिहास एक दिन की 15 फरवडी 2017 में इसरो ने एक साथ 104 सेटलाइट को लॉंच करके वर्ल्ल रिकॉर्ड कायम किया और खास बात ये थी के इन 104 सेटलाइट में से केवल 3 सेटलाइट ही इंडिया की थी बाकी के 101 सेटलाइट इसरो के इंटेरनेस्टल कस्टमर के थे अब आप समझी गए होंगे के इसरो आज पूरी दुनिया में इतना खास क्यू है इसरो की ये खासियत है कि महेंगे ओपरेशन्स को सबसे सस्ता और सभलता पूरवक करना इसके साथ ही इसरो ने खुद का अपना GPS सिस्टम नाविक लॉंच कर लिया है जो कुछ समय बाद हम सभी भारतियों के लिए एविलेबल होगा नाविक क्या है? इसके उपर हम पहले ही एक वीडियो बना चुके हैं जिसका लिंक नीचे डिस्किप्सन में है ऐसी और अधिक इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जाद स्यादा शेयर करें थेंक्स फॉर वाचिंग